फाइनली फोड़े। अरे नहीं, शक्ल पे शक्ल पे शक्ल ये ना हुआ ही नहीं।
ऐसे बोल
Super 30. नमस्कार, आप सबों का स्वागत है सिटी पोस्ट में। हम अभी आपके लिए प्रोग्राम लाए हैं जिसमें हम और आशुतोष डिस्कस करेंगे आपको Super 30 देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। इस फिल्म में लीड हीरो के तौर पे आपके सामने Hritik roshan है, उनके ऑपोजिट मृणाल ठाकुर है। इस फिल्म में पंकज त्रिपाठी भी हैं, आदित्य श्रीवास्तव है। सीआईडी में जो, अ, सीआईडी के कौन से थे वो मेन रोल वाले, सीआईडी का कोई लेना देना नहीं है आपको उसमें, वो, अ, अ, जो सीआईडी में वो काम करते थे, पता नहीं मैं भी नाम भूल रही हूँ, आदित्य श्रीवास्तव इसमें बहुत अच्छे रोल में नजर आ रहे हैं। साथ में और भी बहुत खूबसूरत कलाकार है। लेकिन हम ये डिस्कशन कर रहे हैं कि आखिर Super 30 अगर देखनी चाहिए तो क्यों देखनी चाहिए और अगर नहीं देखनी चाहिए तो क्यों नहीं देखनी चाहिए। आपको बता दें, आशुतोष आनंद कुमार जिनके ऊपर ये बेस्ड फिल्म है, उनके स्टूडेंट रह चुके हैं और ये आपको आनंद कुमार के बारे में बताएंगे असल ज़िंदगी में आनंद कुमार कैसे थे। बहरहाल आपको बता दें, इस फिल्म का रिव्यू हम ऐसे करने जा रहे हैं। फिल्म आप ज़रूर देखिए, अगर मैथ्स से आपको प्रे-, प्यार है तो आप फिल्म देखिए, अगर आप पढ़ने वाले स्टूडेंट या पढ़ने की इच्छा रखते हैं तब आप ज़रूर फिल्म देखिए। लेकिन अगर आप बतौर फिल्म देखने जा रहे हैं तो आपको Hritik roshan की एक्टिंग नहीं नज़र आएगी, साथ में ओवर ड्रामा नज़र आएगा, बहुत झूठ झूठा सा मेलोड्रामा इसमें, अ, पेश किया गया वो नज़र आएगा। टेक्निकल जो चीज़ें हैं फिल्म में वो बहुत बेकार है। साथ में फिल्म को बहुत ड्रामेटाइज किया गया है, ज़बरदस्ती के गाने डाले गए हैं, ज़बरदस्ती के एक आइटम सॉन्ग डाला गया है। पता नहीं आनंद कुमार के ज़िंदगी से कितना लेना देना है इस आइटम गाने का, लेकिन ये ज़बरन ऐसा लग रहा है कि इस फिल्म में डाला गया। लेकिन जो बच्चे इसमें दिखाए गए हैं, बच्चों का स्ट्रगल दिखाया गया, आनंद कुमार का एक, अ, रियलिटी ऑफ स्ट्रगल दिखाया गया, वो कहीं ना कहीं आपको प्रेरित ज़रूर करेगा। रित-, लेकिन Hritik roshan का वो डार्क फेस जो कि साफ दिखाता है कि अगर कोई गरीब है तो वो काले रंग का ही होगा, वो आपको नजर आएगा, जो कि वो बहुत ख़राब लगता है। साथ में Hritik roshan का बिहारी भाषा बिल्कुल आपको नहीं जचेगा, वो लगेगा कि कैसे, अ, एक बिहारी इस तरीके से कभी बात ही नहीं कर सकता जिस तरीके से Hritik roshan इस फिल्म में बात कर रहे हैं। तो मेरे नज़र से अगर आप फिल्म देखने जा रहे हैं तो आपको एक्टिंग नहीं नज़र आएगी, स्टोरी लाइन बहुत कम है, लेकिन आनंद कुमार चूंकि खुद ही एक इंस-, इंस्पिरेशनल शख्सियत है तो वो है। और अब अगर आपको ब-, थोड़ा ड्रामा देखना है तो वो है इस फिल्म में। लेकिन ठीक है, कुल मिला के ठीक है फिल्म, लेकिन मुझे लगता है रियलिटी से बहुत अलग है फिल्म। आप आनंद कुमार के, अ, स्टूडेंट रहे हुए हैं, कैसे पढ़ाते हैं क्लास में आनंद कुमार?
अ, नेहा, सबसे पहले आपको ये बता दें कि आप फिल्म के बारे में कह रही थी, फिल्म मुझे लगता है कि सबको देखनी चाहिए क्योंकि आनंद सर की जो लाइफ है, जो शुरुआत से ही बहुत ही स्ट्रगल वाली लाइफ रही है और युवाओं को खासकर उनसे उनसे बहुत कुछ सीखने को मौका मिलेगा। जब मैं उनसे पढ़ा करता था, ये आज से चार पाँच साल पहले की बात है, मैं उनके जो क्लासेस हैं वहाँ लिया करता था, तो वो जब क्लास में आते थे सबसे बड़ी चीज़ मुझे पढ़ाई से ज़्यादा अच्छी लगती थी कि वो जब क्लास में आते थे तो जिस तरीके से जो बच्चे होते थे उनके साथ इंटरेक्ट करते थे, उनके साथ बातचीत करते थे, उनको मोटिवेट करते थे, वो सबसे बड़ी बात उनके पढ़ाई की होती थी। क्योंकि पढ़ाई सब लोग करवाते हैं, नॉलेज सबके पास है, लेकिन एक तरीका एक अपना यूनिक होना चाहिए और वो यूनिक तरीका आनंद सर के पास था। जब वो क्लास में आते थे तो एक अन, अलग सी ऊर्जा बच्चों में भरते थे सबसे पहले, उसके बाद वो कुछ बातें बताते थे। तो इससे क्या होता था कि जो बच्चों के दिमाग में जो कुछ चीज़ें चल रही होती थी वो निकल जाती थी और वो फ्रेश माइंड के साथ जो वो पढ़ाते थे उसको अचीव करते थे, उसको ग्रहण करते थे। तो वो बहुत अच्छा एक एक्सपीरियंस था, एक अलग तरीका था पढ़ाने का, एक अलग नज़रिया था पढ़ाई को देखने का, मैथमेटिक्स को देखने का। हाँ।
क्लास में आके आप लोगों से भी पूछते थे कैसे हो, क्या कर रहे हो, क्या बनोगे, आंख बंद करके आप लोग को भी अलग दुनिया में भेजा जाता था और Iit दिखाई जाती थी। चूँकि इस फिल्म में आंख बंद करके बच्चों को दिखाया गया है कि वो Iit में जाएं और देखें Iit में वो क्या बच्चों को नजर आ रहा है, वो बच्चों से पूछते थे।
बिल्कुल बिल्कुल नेहा, जब जब वो क्लास में आते थे तो एक अलग सा माहौल बन जाता था। जिस तरीके से वो एक मतलब अलग ही दुनिया में हमें ले जाते थे, वो कैसे बताते थे कि Iit में जब जाओगे तो वहाँ तुम्हारी लाइफ कैसी होगी, वहाँ से कुछ कर जाओगे तो वहाँ उसके बाद तुम्हारी लाइफ कैसी होगी, अभी तुम कैसे जीते हो, कैसे ज़िंदगी बदलेगी, कैसे तुम्हें पढ़ना पड़ेगा। कई बारी आपको बता दें कि बड़ा हंसी सा लगता था जब वो अपनी कहानियाँ सुनाया करते थे और जब कहते थे, कई बारी हम पढ़ाई नहीं करते थे, वो पूछा करते थे कि कुछ पढ़ के आए हो नहीं आए हो, जो कुछ दिया था टास्क वो किया है नहीं किया है, तो हम कहते थे कि नहीं किया है, तबीयत ख़राब हो गई है, कुछ बहाने करते थे जैसे आमतौर पर अमूमन बच्चे किया करते हैं वैसे ही बहाने किया करते थे। तो बड़ी मतलब अच्छे तरीके से कहते थे कि नहीं ऐसा नहीं चलेगा, जब भी अगर तबीयत ख़राब भी है तो दीवार पकड़ के और बाप रे माई रे ऐसे करके पढ़ाई किया करो, क्योंकि संघर्ष ही एक ऐसी चीज़ है जो तुम्हारी ज़िंदगी बदल सकती है। और बहुत अच्छी अच्छी बातें बताया करते थे।
विक्की और भोलू वाली आप लोगों के साथ भी कंसेप्ट था क्या? वो फिल्म में तो एक विक्की को रखते हैं, एक भोलू को रखते हैं और बताते हैं भोलू रिक्शा पे जाता है तो विक्की की ज़िंदगी ऐसी होती है। दोनों का अलग अलग तरीका होता है ज़िंदगी को डील करने का।
बिल्कुल, ये ये कंसेप्ट हमारे साथ भी था। जब वो आते थे तो कहते थे कि भोलू जो है एक गरीब परिवार का एक बहुत ही साधारण सा बच्चा है जो साइकिल से जाता है, पैदल जाता है, फटे हुए कपड़े पहनता है और रोटी चावल दाल खाता है। वहीं जो रिकी है, रिकी बाइक से जाता है पढ़ने के लिए और बड़े कोचिंग में जाता है।
आप लोगों को रिक्की कहते थे, फिल्म में विक्की नाम दिया है।
नहीं, हाँ, हमारे साथ रिकी और भोलू की कहानी थी। तो वो भोलू है, जो रिकी है वो साइकिल से जाता है, सॉरी बाइक से जाता है, बड़े कोचिंग में पढ़ता है, पिज़्ज़ा बर्गर खाता है। और जो जो भोलू है बड़े तेज़ दिमाग का और बहुत ही साधारण कपड़े पहनने वाला, बहुत ही गरीब परिवार का बच्चा। तो वो वो एक एक अलग तरीका था कि कैसे एक बड़े परिवार का बच्चा और एक छोटे परिवार का बच्चा, दोनों के रहने सहने के जो तरीके हैं, सोचने का तरीका है, दोनों का कितना सोचने का तरीका कितना अलग है। भले ही आप कितने बड़े कोचिंग में पढ़ लो, कितने बड़े ही ट्यूटर से पढ़ लो, लेकिन जो आपके सोचने का तरीका है वो वो आपके रहन सहन पे, आपके हाव भाव पे वो डिपेंड नहीं करता है। तो भोलू जो है, भोलू एक बहुत ही स्मार्ट सोचने वाला बताया करते थे कि बहुत ही स्मार्ट सोचने वाला बच्चा होता है भोलू। और जो रिकी है बहुत बड़े कोचिंग में पढ़ता है, फिर भी जो ट्रेडिशनल तरीके से सोचता है और भोलू स्मार्ट तरीके से सोचता है, तो भोलू अच्छा करता है।
Anand kumar कोचिंग को हमेशा से नकारते आए हो, मतलब ऑल्दो गरीबी से अगर कुछ उठाया है किसी ने, उनको उठाया है, तो ये कोचिंग ही एक पाथ रहा है जहाँ से वो गरीब से थोड़े से स्टेबल लाइफ में आए। लेकिन फिर गरीब बच्चों के लिए उन्होंने सब कुछ जैसा फिल्म में दिखाया, मैं उनको पर्सनल नहीं जानती हूँ, जैसा फिल्म में दिखाया कि फिर सारी चीज़ों को वो दान कर देते हैं, सब चीज़ों को बेच के फिर गरीबों के लिए वो कोचिंग सेट करते हैं। तो ये जो पैसा आया था कोचिंग से उसको वो नकार देते हैं। लेकिन क्या सच में वो कोचिंग में नहीं पढ़ाते हैं? अभी भी वो कोचिंग्स में नहीं पढ़ाते हैं और वो सिर्फ गरीब बच्चों के लिए खुद को डेडिकेट किए?
जी नेहा, जब हम पहले पढ़ा करते थे तो आनंद सर कहते हैं कि जो आपकी ज़िंदगी है, जब जैसे अगर सब लोग कर रहे हैं वैसे आप भी करेंगे तो आपकी एक अलग पहचान कभी नहीं बन सकती। उनकी जो एक ज़िंदगी है, उनकी ज़िंदगी में अलग पहचान इसलिए है क्योंकि जो अमूमन जो लोग करते हैं उनसे अलग कुछ करने की कोशिश की उन्होंने और अलग कुछ किया भी। क्योंकि आपको एक कहानी उनके जीवन के बारे में जो हमेशा वो हमें बताया करते थे और इस फिल्म में शायद ये दिखाई गई है ये वाली कहानी, जब उनके पिता की मृत्यु हो गई, उन्हें जो कैम्ब्रिज से ऑफ़र मिला था, एडमिशन के लिए ऑफ़र मिला था और उस समय उनके पिता के पास पैसे नहीं थे कि वो उन्हें भेज सकें और इसी अधेड़ में, इसी जो चिंता में उनके पिता की मृत्यु हो गई।
कैम्ब्रिज में एडमिशन
उस समय उनके पास मौका था कि वो चाहते तो अपने पिता की जगह पे जो नौकरी है पोस्टल ऑफिसर की वो कर सकते थे और कमा सकते थे, अपनी ज़िंदगी जो एक आम ज़िंदगी है वो सेटल कर सकते थे। लेकिन उन्होंने ये चीज़ नहीं चुनी। उन्होंने, उनका सपना था कि मैं कुछ ज़िंदगी में कुछ ऐसा करूँ जो बिल्कुल अलग हो, जो जो उनको बच्चों को पढ़ाने का, दूसरों को अपनी जो शिक्षा देने का बड़ा ही शौक था। तो वो बताया करते थे जैसे कि चाहते तो वो अपनी आम ज़िंदगी चून चूज़ कर सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं करी। उन्हों उनको सपना था कि उनको, उनकी जब माँ ने पूछा तो उन्होंने साफ नकार दिया कि नहीं, मुझे ये नौकरी नहीं करनी है। और उसके बाद उन्होंने एक अलग रास्ता चुना। उस रास्ते में संघर्ष के बहुत सारे ऐसे ऐसे मौके आए जब उन्होंने बहुत संघर्ष करना पड़ा। खाने को कुछ नहीं होता था, पहनने को नहीं होता था, परिवार इतना बड़ा परिवार था, अपने परिवार के साथ परिवार का भी गुजारा करना था, शादी हो गई थी, पत्नी थी और माँ थी, भाई।
अच्छा, उनकी शादी हो गई थी, लेकिन फिल्म में उनकी शादी नहीं दिखाई गई।
हाँ।
फिल्म में दिखाई गई उनकी एक प्रेमिका है जो मृणाल ठाकुर रोल अदा करती हैं इस प्रेमिका के।
देखिए फिल्म में बहुत सारी चीज़ें अलग हैं, अब थोड़ी बहुत चीज़ें जो फिल्म में मिर्च मसाला डाल के अपने अकॉर्डिंग दिखाई गई हैं, लेकिन जो परिवार की एक जिम्मेदारी थी, हाँ।
बाद में वही प्रेमिका डीएम की पत्नी हो जाती है। ऐसा क्या हकीकत में भी है क्या कि उनकी कोई प्रेमिका थी और फिर वो बाद में डीएम की पत्नी हो जाती है?
हाँ, ऐसा ऐसा हाँ, ऐसा हकीकत है और ये सच कहानी है। और मैं जो आपको वो कहानी बता रहा था कि उन्होंने बिल्कुल अलग से चुना और संघर्षों के साथ चलते गए, चलते गए, चलते गए। एक और कहानी मैं आपको बता दूं कि जब सैटरडे संडे को शायद बीएचयू में जो लाइब्रेरी होती है वो खुली होती है और वो Patna से और बीएचयू।
हर सैटरडे जाया करते थे और दो दिन वहाँ पढ़ने के लिए ट्रेन से जाते थे और दो दिन वहाँ बैठ के लाइब्रेरी में बैठ के पढ़ाई करते थे और चाहते तो सेटल हो सकते थे, लेकिन उन्होंने
फिल्म की शुरुआत भी इसी सीन से होती है। वो बीएचयू में पढ़ते हैं और वहाँ जो बीएचयू के जो लाइब्रेरियन है उस लाइब्रेरी में पढ़ते हैं, वो लाइब्रेरियन उनको धक्का निकालता है कि यहाँ बाहरी को अलाउ नहीं है, तुम निकलो यहाँ से। वो पढ़ते हैं, मैथमेटिक्स कोई फॉरेन जर्नल होता है उसको पढ़ते हैं, तो एक चपरासी आके उनको ये टिप्स देता है, तुम अगर इसमें आर्टिकल लिख दोगे तो तुम तुमको ये फ्री में मिलेगा हर महीने, हर महीने तुम्हारे पास ये जर्नल फ्री में आएगा और तुम आराम से पढ़ सकते हो। तो वो आर्टिकल पाने के लिए उन्होंने फॉरेन जर्नल में वो जर्नल पाने के लिए उन्होंने वो उस फॉरेन जर्नल में आर्टिकल लिखा और फिर उनके घर पे हर महीना वो आने लगा और बतौर उसी आर्टिकल से वो कैम्ब्रिज में एडमिशन ऑफर उनको आता है।
हम्म, बिल्कुल। अब कहते हैं ना कि अगर आपके अंदर किसी चीज़ को करने की इच्छा हो, अगर अंदर से आप कुछ सोचते हैं कि मुझे ये चीज़ करनी है, तो ज़िंदगी और जो कहते हैं ना ऊपर वाला, वो आपको रास्ते कहीं ना कहीं से दिखाई देता है। और सेम चीज़ आनंद सर के साथ हुई, जो जब हम उनसे पढ़ाई किया करते थे, बहुत सारी कहानियाँ, बहुत अच्छी अच्छी बातें, बहुत सारे ऐसे चुटकुले बड़े ही मज़े तरीके से वो सुनाया करते थे। और अपने जीवन के संघर्ष, आप ये सोचिए कि अपने जीवन के संघर्ष बड़े ही हंसते हंसते वो बता दिया करते थे कि हमने ऐसा किया, हमने पापड़ बेचे, और एक समय था जब खाने के लिए नहीं था।
क्या वो पापड़ बेचने वाली क्या है कंसेप्ट? क्योंकि फिल्म में भी ये दिखाया जाता है उनकी माँ और उनका छोटा भाई मिलके पापड़ बनाते हुए बेचता है और वो जगह जगह बांटते हैं, तभी उनकी मुलाकात आदित्य श्रीवास्तव जो कि एक्सीलेंस कोचिंग के मालिक होते हैं उनसे हो जाती है। एक्सीलेंस कोचिंग वाले उनको पहचान जाते हैं, मैथमेटिशियन आनंद कुमार हैं, तो इनको अपने कोचिंग में ले आओ तो बच्चे ज़्यादा आएंगे। वो कमर्शियल पर्पज से आनंद कुमार को एस्टैब्लिश कर रहे होते हैं। तो ये पापड़ वाले से ही सिलसिला, और चूँकि उनके लाइफ में उनकी माता जी का भी बहुत अहम रोल रहा है, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में नजर आई हैं।
बिल्कुल। अब जब मैं आपको पहले बता रहा था कि जैसे उन उनका जब उनके पिताजी की मृत्यु हुई, उनके पास मौका था कि वो जॉब कर सकते थे अपने पिताजी के जगह पे, लेकिन उन्होंने वो चीज़ नहीं चुनी। उस समय में क्या हुआ कि जब परिवार के पास खाने के लिए कुछ नहीं था तो कुछ तो करना था, तो उनकी माताजी ने कहा था कि आप आप चाहे तो हम मैं मुझे पापड़ बनाना आता है, आप तुम पापड़ बेचो। और दोनों भाई पापड़ बेचते थे और शाम को वो पढ़ाई करते थे और उनके पास टाइम होता था, दो चार घंटे पापड़ बेच लिया, उससे कुछ आमदनी हो गई, घर का परिवार का खर्चा चल जाता था और उसके बाद वो अपना पढ़ाई लिखाई में अपना मन ध्यान किया करते थे। तो वो एक दौर था कि जीवन चलाने का एक ज़रिया बन गया था पापड़ बनाना, क्योंकि उनके माताजी को वही कला आती थी और वो अपने बच्चों को दोनों दोनों जो भाई थे, आनंद आनंद सर थे और प्रणव सर थे, तो दोनों भाई को पापड़ बना के दिया करती थी और वो बाज़ार में घूम घूम के और पापड़ बेचा करते थे, जिससे कि परिवार का गुजारा चल सके। तो बहुत ही अलग सी कहानी है, बहुत ही अच्छी कहानी है।
कुछ इंटरेस्टिंग कहानी आप बताइए आनंद कुमार के क्लास की, जो क्लास में आप लोग सब एक जगह इकट्ठा होते थे, फिर आनंद सर आ जाते थे, फिर आप लोग कैसे आप लोगों के क्लास शुरू होता था?
एक एक बहुत ही अच्छी बात मैं आपको बता दूं कि जब मैं आपको शायद ही आप मैंने अभी तक किसी से शेयर नहीं किया है, जब मैं उनके उनसे पढ़ता था तो उनकी पढ़ाई से ज़्यादा उनकी जो मोटिवेशनल बातें होती थी वो मुझे पसंद आती थी। और मैं मोटिवेट हुआ करता था। ऐसा नहीं है कि मैं उनसे मैथमेटिक्स पढ़ने जाया करता था, मैं उनकी क्लास में बस इसलिए बैठा करता था और मैं उनकी दो तीन क्लासेस लिया करता था। जब भी वो किसी और क्लास में भी पढ़ा रहे हैं तो मैं पीछे जाके बैठ जाता था, क्योंकि वो जब मोटिवेशनल बातें बोला करते थे ना, वो बातें दिल पे लगती थी, दिमाग पे लगती थी और बहुत अच्छा लगता था वो सुन के। तो मैथमेटिक्स से ज़्यादा मैं उनकी बातों को सुनने के लिए उनके, या फिर जो जिस तरीके से उनका बोलना था, बहुत बड़ा ही गजब तरीका।
बड़ा आर्टिकुलेट स्पीकर है वो, बहुत अच्छे से बात करते हैं।
हाँ हाँ। हम्म, बात करने का तरीका बहुत अलग है। कैसे अब आप उनके सामने बैठी हैं तो बातों में आपको मोह लेंगे, तो बहुत ही अच्छा तरीका था, बहुत ही अलग नज़रिया था, बहुत ही अलग तरीका था लाइफ जीने का।
हाँ। कोई कोई खास कहानी क्लास की आपके याद है?
क्लास की हाँ, एक कहानी मुझे याद आती है। जब मैं क्लास में बैठा हुआ था तो मैं ऐसे ही पता नहीं किसी ख्याल में डूबा हुआ था, <laughs> मतलब ऐसे ही हो जाता है क्लास में, तो वो आए और उसके बाद पढ़ाने लग गए।
हाँ।
तो फिर मैं ऐसे ही ऐसे बैठा हुआ था, सोच रहा था, तब तक वो आए और उसके बाद उन्होंने चौक फेंक के मुझे मारा था कि भोलू क्या कर रहा है ऐसे करके। तो बड़ी अच्छी अच्छी अच्छा दिन था वो तो।
चौक फेंक के, वो उनका एक स्टाइल है चौक फेंकना।
हाँ हाँ, चौक चौक बच्चों के ऊपर चौक फेंका करते, वो फिल्म में भी शायद दिखाया है।
फिल्म में भी ये चौक फेंक के कहते इतने गलत तुम कैसे हो सकते हो, ऐसा वो क्लास में भी कहते थे अक्सर।
हाँ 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 वो हाँ, इतने गलत नहीं, लेकिन हाँ क्लास में बच्चों को चौक फेंक के मारा करते थे। अगर कि कोई बच्चा इधर उधर देख रहा है तो वो चौक फेंक के उसका ध्यान अपनी तरफ खींचा करते थे। तो बहुत सारी ऐसी कहानियाँ हैं।
लव स्टोरी कभी उन्होंने शेयर की है आप लोगों से?
नहीं, लव स्टोरी नहीं बताई है, अपने संघर्षों की कहानी बताया करते थे, लव स्टोरी नहीं बताते थे। लेकिन लव स्टोरी हाँ थोड़ी बहुत मैंने कहीं से पढ़ के या किसी और से सुन के थोड़ी बहुत चीज़ें पता थी, लेकिन
क्या क्या थी उनकी लव स्टोरी जो मतलब आमतौर पे स्टूडेंट तो टीचर्स के स्पाई करते ही लव लाइफ के बारे में, आपको क्या पता चला था उनकी लव स्टोरी के बारे में?
नहीं, आप जैसे बता रही थी जिस तरीके से फिल्म में दिखाया गया है कि जो उनकी प्रेमिका थी किसी और से शादी हो गई थी उनकी, तो ऐसी ही कुछ कहानी थी, वो मुझे ठीक से पता नहीं है। जो उनकी संघर्ष की कहानी है वो मुझे अच्छे से पता थी, तो ऐसी कुछ कहानी थी।
तो अच्छा, कैसे गरीब बच्चे तो चूँकि उनकी लाइफ स्टेबल हो चुकी थी, वो एक कोचिंग में बतौर टीचर पढ़ा रहे थे, उनके नाम पे भीड़ भी आ रही थी, बहुत पैसा कमाया जा रहा था, वो कोचिंग जो संस्था थी वो भी बहुत पैसा आनंद कुमार के नाम पे कमा रही थी, उनको भी बहुत पैसे मिल रहे थे, घर वर सब बहुत सुंदर बना रहे थे। फिर अचानक ये ख्याल, अच्छा एक आईपीएस का भी नाम आता है कि उन्होंने उनके साथ शुरुआत की थी, और लेकिन इस फिल्म में उनका कहीं जिक्र नहीं है, उस आईपीएस का जिक्र नहीं है।
अभियान। हम्म हम्म हम्म
इस फिल्म में अकेले आनंद कुमार नज़र आते हैं कि वो स्टेबल करते हैं, सारी चीज़ें सेटअप करते हैं, उनके भाई जो है वो साथ देते हैं।
हम्म।
और कैसे फिर ये गरीब बच्चों का कैसे उनके
जैसे ये जो आइडिया था, ये आइडिया जो उनके छोटे भाई हैं प्रणव सर, ये उनका आइडिया था कि हम कुछ ऐसा शुरू करते हैं जिसमें हम गरीब बच्चों को पढ़ाएं।
अच्छा।
और उनका आइडिया था धीरे धीरे जो आप आईपीएस की बात कर रही थी, वो अभयानंद सर थे, अभी जो Patna के आईपीएस रहे हुए हैं वो, तो उन वो फिजिक्स पढ़ाते थे। Super 30 के जो बच्चे थे, आनंद सर मैथ पढ़ाते थे और वो फिजिक्स पढ़ाते थे। तो जब शुरुआत, जब ये जर्नी जो शुरुआत हुई Super 30 की जर्नी, तो उन दोनों साथ साथ रहे, अभयानंद सर और आनंद सर एक साथ थे और वो फिजिक्स पढ़ाया करते थे, आनंद सर मैथ पढ़ाया करते थे। लेकिन किसी बात को लेके ये उनकी अंदरूनी कुछ बात थी, उनको लेके खटपट हुई और फिर दोनों अलग हो गए। आनंद सर की अपनी अलग Super 30 हो गई, उन्होंने भी एक अलग अलग से अपनी कोचिंग खोली थी, उनका उसका भी नाम उन्होंने Super 30 ही रखा था।
लेकिन जो एक मेन आइडिया था वो आनंद सर का था, इसलिए आनंद सर को लोग आज भी जानते हैं और Super 30 की वजह से ही जानते हैं और Super 30 आज भी लोगों के बीच उतना ही पॉपुलर है जितना।
Anand kumar के ऊपर अटैक की कहानी कहाँ तक सच है? फिल्म में दिखाई गई उनके ऊपर बहुत सारे अटैक्स हुए हैं, जो उनके कॉम्पिटिटर हैं, सा, आ, स, मतलब जो वो जिस संस्थान में वो बतौर टीचर काम कर रहे थे वह उस ऑर्गेनाइजेशन के लोग उनके ऊपर अटैक करवाते हैं, ये सच था क्या?
अब हाँ बिल्कुल ये सच था, क्योंकि उस समय जब अटैक हुआ था तभी बिहार सरकार ने उनको सिक्योरिटी दी थी और जो बिहार पुलिस के दो तीन जो गार्ड हैं, सिक्योरिटी गार्ड, उन्हें मिले थे और जब वो आते थे तो उनके साथ वो आते थे। ये जो अब कभी होता है ना कि जब आप कुछ अलग कर रहे होते हैं, कुछ नया कर रहे होते हैं, लोगों से जब जो एक भीड़ चल रही होती है उसमें से कुछ आपने अगर अच्छा कर दिया तो आप लोग जलने लग जाते हैं।
हाँ बिल्कुल।
तो शायद ये वही कहानी थी, लोग जलने लग गए थे, एक अलग सी पहचान बन रही थी आनंद सर की, लोग जानने लग गए थे, एक अलग सा कुछ लेके आ रहे थे वो, तो इस वजह से विरोधियों ने उनके ऊपर हमला करवाया, बहुत उनको परेशान करने की कोशिश की। लेकिन कहते हैं कि जो कमल है अगर आप उसको कितना भी वो उसको तो खिलना ही है, जब सुबह होगी तो वो तो खिल ही जाएगा और एक ना एक दिन सुबह होनी ही थी। और फिर आज
Anand kumar अपने बच्चों को लेके, Super 30 के बच्चों को लेके एक होली का प्रोग्राम करवाते हैं Patna में, ये कहाँ तक सच है?
हाँ, अब बच्चे बच्चों के साथ जो है ना कि जो Super 30 के बच्चे होते हैं उनके साथ एक बहुत ही फैमिलियर माहौल होता है। जब मकर संक्रांति होता है तो उस दिन सब बैठ के एक साथ जो दही चूड़ा बिहार का बहुत फेमस है वो खाते हैं। बारिश होती है तो सब लिट्टी चोखा बैठ के खाते हैं, कभी चिकन मटन बना तो चिकन मटन खा लिया। तो एक जो कहते हैं ना कि हम जो तीस बच्चे होते हैं Super 30 के, तीस बच्चे उनके एक परिवार की तरह होते हैं। जो पाँच लोग उनके परिवार के हैं और जो तीस लोग ये हैं, ये लगता है कि ये पैंतीस लोगों का एक परिवार है जो एक साथ रहता है, एक साथ खाना पीता खाता पीता है, सब एक दूसरे को जान भी जाते हैं। जो आनंद सर की माँ है वो बच्चों को बहुत प्यार करती हैं, सब एक दूसरे जो आनंद सर की जो वाइफ हैं वो सबके लिए खाना बनाती हैं, रोटियां बनाती हैं, बहुत ही मतलब अच्छा लगता है, एक एक परिवार जैसा एक माहौल होता है।
फैमिली की तरह रहते हैं।
हाँ हाँ।
और ये Anand kumar अपनी पढ़ाई को लेके, यानी आपके मैथ्स जो सब्जेक्ट, चूँकि मेरा मैथ्स बहुत वीक है, क्लास सिक्स के बाद शायद ही मैं मैथ्स में इंटरेस्ट ली हूँ, लेकिन मैथ्स को वो रियल लाइफ में इंप्लीमेंट कर देते हैं वो, यानी बच्चे उससे मशीन बनाना सीखने लगते हैं मैथ्स से, मैथ्स के थ्योरी, फिजिक्स के थ्योरी से मिला के वो बहुत सारे मशीन्स बनाते हैं। ये तो लगता है थ्री इडियट वाली स्टोरी बीच में मुझे नज़र आ रही थी फिल्म में कि
नहीं, ये थ्री इडियट्स वाली स्टोरी नहीं है, ये सच स्टोरी है। क्योंकि ना उनको जो जो भी वो पढ़ाते हैं, चाहे वो मैथमेटिक्स पढ़ाए या फिर ज़िंदगी की बातें बताएं, बहुत ही प्रैक्टिकल तरीके से बताते हैं। मैथमेटिक्स ऐसा नहीं है कि आप मैथमेटिक्स एक थ्योरेटिकल चीज़ है, मैथमेटिक्स बहुत ही प्रैक्टिकल चीज़ है अगर आप उसको उस तरीके से पढ़े तो। और आनंद सर के पढ़ाने का तरीका भी वही है कि मैथमेटिक्स को अगर हम आम ज़िंदगी से जोड़ के पढ़ें तो मैथमेटिक्स बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो उसको वो क्या करते थे कि जब कोई भी वो क्वेश्चन बता दे मैथमेटिक्स का या कोई भी नया चैप्टर शुरू करें तो उसको बड़े ही आम तो जो ज़िंदगी है इंसान की ज़िंदगी से जोड़ के, घटनाओं से जोड़ के वो पढ़ाया करते थे। और इस तरीके से जब वो आप इस जब जोड़ते थे तो हमारे दिमाग में एक अलग सी उसकी वो बनने लग जाती थी और हम खेलने लग जाते थे मैथमेटिक्स से, सवालों से खेलने लग जाते थे, उस चैप्टर के साथ खेलने लग जाते थे और पता चलता था कि उसका जो जो प्रैक्टिकल मीनिंग है वो क्या है, प्रैक्टिकली इस जो मैथमेटिक्स है उसको कैसे हम अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं।
बहुत इंटरेस्टिंग और इंटरटेनिंग वे में आप लोगों को मैथ्स पढ़ाते थे।
बहुत ही इंटरेस्टिंग, जैसे आप बता रही थी भोलू और रिकी की कहानी, वैसी कहानी होती थी। क्लास में हम हंसी मजाक भी करते थे, सब हंसते भी थे, कभी कभी कुछ गाना वाना भी गा लिया, बहुत ही इंटरेस्टिंग।
सर नाचते थे कि नहीं क्लास फिल्म में तो सर नाच भी रहे हैं।
नहीं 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 सर नाचते नहीं सर, नाचते नहीं थे, लेकिन हाँ मतलब कभी कभी बच्चों से बातचीत करते खूब हंसी मजाक हो गया, कोई ऐसी कहानी हो गई, कुछ ऐसे चुटकुले बोल दिए, तो ये सारी चीज़ें हुआ करती थी। बच्चे भी बड़े फ्रैंक हो जाते थे सर के साथ, और बच्चे भी कुछ गाना वाना गा दिया, चुटकुले, अगर हमारे मन में भी कैसा था हमको चुटकुले सुना दिया करते थे, हंस लिया करते थे, गा लिया करते थे, तो बहुत ही अच्छी कहानी।
Hritik roshan की बिहारी भाषा आप देखें फिल्म में, टोन उनका कैसा लगा?
हाँ, देखा था, लेकिन वो वो बात नहीं आई थी Hritik roshan में, क्योंकि Hritik roshan एक स्टार हैं और उनको बिहारी
अगर क्रिटिसाइज करना होगा इस फिल्म को तो आप कैसे करेंगे?
क्रिटिसाइज़ टेक्निकल तौर पे फिल्म को क्रिटिसाइज़ किया जा सकता है, लेकिन फिल्म में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बच्चों को या फिर जो युवा हैं उनको बहुत कुछ सिखाती है।
हाँ बिल्कुल, इंस्पिरेशनल,
और आनंद सर की जो एक ऐसी ऐसी कहानी है जो पूरे देश तक, पूरे दुनिया तक पहुंचनी चाहिए और वो इस फिल्म के माध्यम से पहुंच रही है, इसलिए लोगों को देखना चाहिए।
बहुत हद तक कहानी सही है, लेकिन कुछ आइटम डांस और अब उनकी उनका प्रेम
हम्म, हम्म, कहानी बिल्कुल सही है। देखिए, फिल्म को चलाने के लिए फिल्म को चलाने के लिए आइटम वाइटम और ये जो मिर्च मसाला है ये सब लगाना पड़ता है थोड़ा उसको बिजनेस वो इसके लिए।
लगाना पड़ता है, लगाना पड़ता है।
हाँ।
हाँ कमर्शियल। तो ये आप सुन रहे थे Super 30 के बारे में। Super 30 आपको क्यों देखनी चाहिए, अगर आप Anand kumar से प्रेरित होना चाहते हैं तो आप ज़रूर देखें। लेकिन फिल्मी तौर पे अगर आप देखेंगे तो Hritik roshan का वो डार्क कलर कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट आपको करेगा, लगेगा क्या गरीब काला ही दिखता है क्या, इस तरह की चीज़ें थोड़ा सा सवाल खड़ा करती है। लेकिन कुल मिला के फिल्म की कहानी बहुत हद तक Anand kumar के लाइफ से मैच करती है, इंस्पायर करेगी आपको, इमोशनल फिल्म है और आप अपने फैमिली के साथ ये फिल्म ज़रूर देखने जाए, आपके बच्चे ज़रूर इस फिल्म से इंस्पायर हो गए। इस तरह के रिव्यूज़ हम आपको लगातार देते रहेंगे। आप बने रहे सिटी पोस्ट के साथ। नमस्कार।
क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास्थ्य समस्याओं का सॉल्यूशन पा सकते हैं साउथ केयर मोबाइल ऐप के द्वारा। अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे फोन नंबर्स हैं nine four seven two nine eight double one double one, nine four seven two nine eight double two double two. South Care app, solution at your finger tips.